तो एक एक करके आप पढ़ लेते हैं Cockroach के, अ, डिफरेंट बॉडी पार्ट्स को। तो बॉडी पार्ट्स में सबसे पहले जो पार्ट कंसीडर होगा वो है Cockroaches का head. The first part is their head. Well, Cockroach का जो हेड है वो कुछ इस तरीके से होता है। साइड वाइज अगर हम देखें तो एक पतली गर्दन, फ्लेक्सिबल गर्दन से जुड़ा हुआ है और इसका जो नीचे वाला जबड़ा है वो काफ़ी हद तक बॉडी के नीचे की तरफ वेंट्रली टिल्टेड है। सो वेल, इनका जो हेड है, as you can see, it is triangular, और जिस कंडीशन में ये है नीचे की ओर, इसे कहा जाता है हाइपो, हाइपो यानी नीचे, ग्नेथस यानी जबड़ा, यानी जिसका जबड़ा बॉडी के नीचे की ओर जा रहा हो, हाइपोग्नेथस हेड। तो हाइपोग्नेथस को एक बार डिस्क्राइब कर देते हैं। हाइपोग्नेथस वो है जो कि अटैच्ड है, uh, perpendicularly to the body and it is tilted downwards under the body. Is that clear? इनका सर एक फ्लेक्सिबल गर्दन से जुड़ा हुआ है ताकि सर हर डायरेक्शन में घूम सके। So it is attached with a flexible neck, right? And इस हेड के कुछ पर्टिकुलर कंपोनेंट्स हैं पूरी बॉडी के, इसके हेड के ऊपर भी, जैसे बाकी सारे बॉडी पार्ट्स के ऊपर काइटिनस क्यूटिकल है, तो यहाँ पर भी काइटिनस क्यूटिकल प्रेजेंट है। It is covered by head capsule which is made up of chitinous cuticle, right? मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि एम्ब्रियो में जो हेड है वो छह सेगमेंट से मिलकर के बनता है। एडल्टहुड तक आते आते ये छह सेगमेंट्स फ्यूज हो जाएँगे और सिंगल सेगमेंट से पूरा सर बना हुआ है। पर इनके ऊपर जो ये हेड कैप्सूल बनाने वाले काइटिनस क्यूटिकल्स हैं, ये अभी भी प्रेजेंट करते हैं उन सेगमेंट्स को जो कि एम्ब्रियो पर थे, क्योंकि अभी भी वो च-, छह की छह प्लेट्स अलग-अलग हैं, राइट। तो इससे क्लियर हो जाता है इसके सर के अलग-अलग सेगमेंट्स, बहुत आसानी से आप समझ सकते हो। तो एक काम करते हैं, एक डायग्राम से इसे समझ लेते हैं।
ये रहा इनका ट्रायंगुलर और almost triangular head. I hope it is clear, समझ में आ रहा है कि ट्रायंगुलर है, राइट? हम्म, थोड़ा सा ठीक कर देते हैं, राइट? एक तरफ हम ले लेते हैं हेड के सेगमेंट्स, हेड कैप्सूल के भी सेगमेंट्स यही होंगे। कितने सेगमेंट्स हैं? छह, राइट? इनके पास होती है अ पेयर ऑफ आईज, तो ये है इनकी पेयर ऑफ आईज। इनके पास जो आँखें हैं वो बहुत ही स्पेशल टाइप की हैं, इन्हें कहा जाता है कंपाउंड आईज, यानी वो आँखें जिनमें एक से ज्यादा लेंसेज प्रेजेंट हैं, राइट? जैसे हमारी आँखों में एक लेंस होता है, इनके पास मल्टीपल लेंसेज हैं, तो इसलिए इनकी आँखें कुछ ऐसी दिखाई देंगी। ये है इनकी आँख और इसमें ये रहे इनके बहुत सारे लेंसेज, मल्टीपल लेंसेज हैं यहाँ पर, राइट? इस तरीके की आँख जो होती है, अब इतने सारे लेंसेज हैं तो एक बार में बहुत सारी चीजें देखेंगी, पर हर लेंस की अलग-अलग इमेज क्रिएट होगी, जिसकी वजह से रेटिना जो, मतलब जो इनका बेसिक, इनका जो ब्रेन है वो कंफ्यूज हो जाएगा कि किस इमेज को एग्जैक्टली देखे। तो इतनी सारी इमेजेस से मिला करके इनको एक इमेज बनानी पड़ती है। एंड दैट्स वाई इनकी जो रिजोल्यूशन होती है, किसी भी चीज़ को साफ नहीं देख पाते, देखते बहुत कुछ हैं बट साफ नहीं देख पाते। So these are the compound eyes. अब बात करते हैं सेगमेंट्स की। सबसे पहला जो सेगमेंट है वो ये रहा। जैसे हमारे पास हमारा क्रेनियम है, अ, खोपड़ी है, वैसे ही इनके पास है एक जोड़ी epicranial plates, right, which are two in number. इसके ठीक नीचे ये है इनका माथा, फ्रॉन्स, फोरहेड, वन इन नंबर।
ये हैं इनके गाल, और गाल के ठीक ऊपर this is a part called clypeus. और जो क्लाइपियस है इसके ठीक नीचे होंठ जुड़ा हुआ है, अ, जो कि इसके Mouth पार्ट्स को स्टेबिलिटी देता है ये क्लाइपियस। और ये रहे इनके गाल, दोनों तरफ हैं। These are called gena, these are two in number. So these are the segments of head of cockroach, right? Segments के साथ साथ एक चीज़ और क्लियर हो सकती है यहाँ पर, वो ये कि भाई इनके सर में कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं, किस किस स्ट्रक्चर को हमें डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत है। तो सबसे पहला कंपोनेंट तो आपको दिखाई दे ही रहा है, this is their compound eye. जो कंपाउंड आईज हैं these are two in number. वहीं पर, अ, जो ये फ्रॉन्स है इसमें एक जोड़ी फिलीफॉर्म या ट्यूब जैसे एंटीने जुड़े हुए होते हैं, right? So these are their antennae, right? और इन एंटीने के ठीक नीचे हैं इनकी एक जोड़ी सिंपल आईज। वेल, जो कंपाउंड आईज है वो देखने में मदद करती हैं, और ये जो सिंपल आईज हैं ये केवल लाइट का आभास कराती हैं कि कब भाई इनके सर पे लाइट है कब नहीं है। और ये रीज़न है कि जैसे ही आप Cockroach के पास पहुंचोगे उसके ऊपर जैसे ही अंधेरा आएगा वो तुरंत भाग जाएगा, क्योंकि उसको फील हो जाता है कि आसपास कोई भारी भरकम कोई चीज़ आई है। इन सिंपल आईज को हम ऑसिलाई भी कहते हैं। These are again two in number. Uh, the third component is this. This is, these are called antennae. ये दो हैं और ये इनके, uh, सेंस ऑर्गन, सेंसरी रिसेप्टर्स की तरह काम करेंगे। So these are the components of head. हर एक कंपोनेंट को हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं।
ये हो गए तीन कंपोनेंट्स। वहीं पर लास्ट कंपोनेंट जो है वो है इनका माउथ पार्ट्स। इनके माउथ पार्ट्स स्पेशली मॉडिफाइड होते हैं फॉर बाइटिंग एंड च्यूइंग, खाने को काटना और उसे चबाने के लिए। ये है इनका ऊपरी होंठ विच इज कॉल्ड लेब्रम, और लेब्रम के ठीक नीचे थोड़ा सा दिखाई दे रहा है इनका नीचे वाला होंठ जो कि दो पार्ट्स में बाइफर्केटेड दिखाई दे रहा है, but not exactly like this. Uh, mouth parts को भी हम डिटेल में पढ़ेंगे। दिस इज लेबियम, और साथ ही यहां पर दिखाई देते हैं कुछ ऐसे structures, these are labial palps and maxilla से भी ऐसे पैल्प्स निकले हुए हैं, ये भी सेंसरी स्ट्रक्चर्स हैं। इनके बारे में हम डिटेल में आगे पढ़ने वाले हैं, right. So I hope it is clear till this part. एक बार इसे जल्दी से नोट करोगे ताकि हम आगे बढ़ सकें। Now let's talk about the components of head of cockroach. सबसे पहला कंपोनेंट ले लेते हैं एंटीने। है क्या एंटीने? एंटीने पेयर्ड स्ट्रक्चर्स हैं, ट्यूब जैसे या फिलीफॉर्म हैं, अनब्रांच्ड हैं और इनके मेन सेंसरी रिसेप्टर की तरह फंक्शन करेंगे। So what are the functions? They perceive environment, humidity है कि टेम्परेचर है, सब चीज़ों के बारे में ये पता लगाते हैं। इसके अलावा ऑल्फैक्शन यानी चीज़ों को स्मेल करना, ये थर्मोरिसेप्टर भी हैं, टेम्परेचर के बारे में भी बताते हैं और साथ ही साथ टच का भी फील कराएंगे। सो दीज आर टेक्टाइल और touch receptors too, right? So that was about antennae. The second component is their simple eyes, right? Simple eyes को एक और नाम दिया गया, these are also called ocelli. ये भी पेयर्ड हैं और इनका फंक्शन क्या है? अ, ये लाइट का परसेप्शन फील कराती हैं, फॉर, फॉर परसीविंग और फॉर परसेप्शन of light, but इनसे विजन नहीं होता, आई मीन ये देख नहीं सकते इनके जरिए। Is that clear? अब बारी आती है इनके तीसरे कंपोनेंट की, दैट थर्ड कंपोनेंट और the third structure present on head, ये है इनकी कंपाउंड आईज। ये भी पेयर्ड है, डोर्सल पार्ट में है, बॉडी के ऊपर वाले पार्ट में प्रेजेंट है, और ये बनी है मल्टीपल लेंसेज से। एंड व्हाट द फंक्शन? इस वैसे हम बोल सकते हैं इन मल्टीपल लेंसेज को एक और नाम दिया जा सकता है, इन्हें कहा जाता है ओमेटीडिया, राइट? और इनका फंक्शन है देखने में मदद करने का, so they help in vision. But ये विजन बहुत ही स्पेशल टाइप का होता है, इस विजन को कहा जाता है मोज़ैक विजन। जैसे फर्श डालते टाइम पहले छोटे-छोटे मार्बल के, अ, टुकड़े डाले जाते थे जिससे एक मोज़ैक सा बन जाता था, अलग-अलग कलर के हैं, यू कैन नॉट मेक आउट कि भाई क्या, अ, एग्जैक्टली स्ट्रक्चर वहाँ क्रिएट हो रहा है, वैसा ही कुछ यहाँ होता है क्योंकि बहुत सारे लेंसेज से, अ, जो इमेजेस आई उनसे मिला करके एक इमेज बनाई जाएगी, राइट? सो इसी वजह से दे हैव हाई सेंसिटिविटी, ज़्यादा सेंसिटिव आँखें हैं, बट बहुत ही पुअर रिजोल्यूशन है इनका। Is that clear? Now the next component, the fourth component is their mouth. Well, इनके जो Mouth parts हैं ये मॉडिफाइड हैं specially for biting and chewing. Well, यहाँ पर स्पेस थोड़ा सा कम है, uh, सो मैं यहाँ का पोर्शन रब कर देती हूँ ताकि मैं समझा सकूँ Mouth parts को।
अ, जो माउथ है बाइटिंग एंड च्यूइंग के लिए जो पार्ट्स हैं वो मॉडिफाइड हैं, एंड इनके जो Mouth पार्ट्स हैं वो एनक्लोज करके एक कैविटी बना लेते हैं। They enclose a cavity called cibarium और ओरल कैविटी, राइट? तो ये Mouth पार्ट्स कौन-कौन से हैं इनके बारे में पढ़ लेते हैं। कुछ इस तरीके से साइबेरियम बना हुआ है, एक ऐसे कैविटी है गोल, राइट? इसमें ऊपर है लेब्रम यानी अपर लिप, नीचे है लेबियम यानी लोअर लिप। हमसे उल्टा है, हमारा ऊपर वाला जबड़ा मैक्सिला है, इनमें नीचे वाला जबड़ा मैक्सिला। सो here, sorry मैक्सिली लिख दिया है मैंने, that is maxilla. Here also we have max, uh, sorry, they have maxilla. ये है इनका, यहां पर होगा मैंडिबल ऊपर और दोनों साइड्स में, और इसके बीचों बीच एक लोब की तरह इनका हाइपोफैरिंक्स प्रेजेंट होता है जो हमारी जीभ की तरह काम करेगा। इन Mouth पार्ट्स को एक बार डिटेल में पढ़ लेते हैं। सबसे ऊपर क्या बताया था मैंने? ऊपर they have a structure called labium. तो ये है सबसे पहला part, that is labium, right? Labium है क्या? लेबियम इज अपर लिप, खाने को पकड़ने में मदद करेगा। दोनों ऊपर और नीचे वाले होंठ मिलकर के ही तो खाने को पकड़ेंगे। साइड वाइज क्या बताया? I told you about the mandible. तो ये रहा इनका मैंडिबल। मैंडिबल, मैंडिबल पर ऐसे दांत जैसे होते हैं और नीचे का पार्ट ऐसे थोड़ा सा पैना होता है, थोड़ा शार्प होता है। हम्म, आई ड्रॉ थोड़ा सा डिस्टेंस पे। तो ये रहा मैंडिबल, Right, so that's the second part called mandible. Right, mandible है क्या? मैंडिबल है इनका अपर जॉ और इसके दो रीजन्स हैं। अ, इसमें डेंटिकल्स बने हुए हैं, उनको डेंटिकल्स कहा गया है। जो स्ट्रक्चर दिख रहे हैं these are called denticles, जिसकी वजह से इनका पूरा ये जो जबड़ा है दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया। ऊपर वाला पार्ट है ग्राइंडिंग रीजन, खाने को छोटे छोटे टुकड़ों में बांटेगा, और ये वाला cutting region. So has incising and grinding regions here, right? There's less of space. यहाँ बनी हुई है एक कैविटी, एक इस तरीके से गोला सा है। अगर मैं इस कैविटी को ले लूँ कि भाई अंदर की तरफ को इन्होंने सारे Mouth पार्ट्स ने मिलकर के क्लोज की हुई है कैविटी, तो एक सर्कल की तरह होगी। ऊपर प्रेजेंट है लेब्रम नाम का अपर लिप, नीचे है लेबियम, यहाँ सा ऊपर मैंडिबल यानी अपर जॉ, हमारे से उल्टा है, हमारे नीचे वाले जबड़े को मैंडिबल बोलते हैं, इनका उल्टा होगा हमारे से जस्ट ऑपोजिट, नीचे है इनका निचला जबड़ा या maxilla. So here they have mandible and maxilla, और बीचों बीच एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जो लोब्स की तरह, लोब से बना होता है, इसे कहा जाता है हाइपोफैरिंक्स, राइट। इन पार्ट्स को एक बार ढंग से समझ लेते हैं, मैंने सिर्फ साइबेरियम समझाया अभी आपको।
Uh, so let's draw it here. सबसे पहले शुरू करते हैं ऊपर वाले होंठ से, जिसे नाम दिया गया labrum. So this is labrum, that is their upper lip, right? इसके ठीक नीचे की ओर कुछ यहां बना लेती हूं मैं। ये रहा ऊपरी जबड़ा, जिसे नाम दिया गया mandible, right? So this is the second mouth part, that is mandible, जहां पर labrum is one in number, mandible दो है। मैंडिबल का ये जो पार्ट है इसमें ऐसे डेंटिकल्स बने हुए हैं, दांत जैसे स्ट्रक्चर्स हैं, इसलिए इस पार्ट का काम है खाने को पीस देने का। So it is called grinding region, और ये है काटने वाला यानी incising region. Is that clear? इसके नीचे है निचला जबड़ा। I will be writing about mandible first. मैं पहले मैंडिबल के बारे में बता दूं। मैंडिबल है क्या? मैंडिबल है इनका upper jaw. It has got denticles, जिसकी वजह से दांत, ये पार्ट जो डिवाइड हो गया इनटू ग्राइंडिंग एंड इंसाइजिंग, यानी काटने वाला region. Is that clear? So that was about the mandible. बेटा डायग्राम में ही साथ साथ लिखने का फायदा ये है कि आपको अलग से इस थियरी को नहीं पढ़ना पड़ता, राइट? मूविंग अहेड, अब बात कर लेते हैं नीचे वाले जबड़े की। तो ये है इनका नीचे वाला जॉ यानी मैक्सिला।
इसमें ऐसे पैरों की तरह सेगमेंटेड से स्ट्रक्चर्स नीचे की ओर लटके होते हैं जिन्हें पैल्प्स कहा जाता है। Right, so these are called palps. ये इनके ऊपर क्यूटिकल की वजह से ब्रिस्टल्स से दिखाई देंगे, सभी स्ट्रक्चर्स पे दिखते हैं वैसे ये hair like structure basically cuticles ही है, काइटिनस क्यूटिकल की वजह से स्ट्रक्चर दिख रहा है। So this is the third structure here which is called maxilla. Maxilla है क्या? मैक्सिला है लोअर जॉ और इसमें के पास है palps. These are called maxillary palps for taste and olfaction, सूंघने और, अ, खाने को टेस्ट करने के लिए इनके जो पैल्प्स हैं ये मदद करेंगे। Right, so that was about maxilla. इसके ठीक नीचे प्रेजेंट है निचला होंठ, इसमें भी पैल्प्स हैं बिल्कुल मैक्सिला की तरह, और इसी वजह से इसे सेकंड मैक्सिला भी कहा जा सकता है। Right, so this is the fourth structure which is called labrum, sorry labium. Right, so ये लेबियम है क्या? लेबियम है लोअर लिप और सेकंड मैक्सिला, और इसमें भी ठीक इसी की तरह पैल्प्स हैं जो for taste and olfaction. So it has labial palps.
राइट? और बीचों बीच एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जो इस तरीके से दो लोब्स के साथ है। अ, इस स्ट्रक्चर को नाम दिया जाता है, कहाँ लिखें, here we have space. This is the fifth structure. It is called hypopharynx. Center में प्रेजेंट है, right? It is lobar, lobe से बना है। ये बिल्कुल हमारी जीभ की तरह काम करेगा क्योंकि इसके ठीक बेस पर सलाइवरी डक्ट्स खुल रहे हैं, तो जो सलाइवा है उसे खाने के साथ मिक्स कराएगा ये। So salivary ducts are present at its base, right? So this is about the mouth parts of cockroach, जो कि स्पेशली मॉडिफाइड है for biting and chewing. Is that clear till this part? So that was all about the mouth parts of cockroach. एक बार को मैं इस तरफ का ये पोर्शन थोड़ा सा रब कर देती हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, इजीली इसे नोट कर सको, right? So these are the mouth parts, right? Uh, इसे वो जल्दी से लिखेंगे ताकि हम आगे बढ़ सकें।